Hello friends, welcome to my channel. आज हम फ्लेयर्ड A-Line Kurti बनाएंगे। तो इसके लिए हमने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक को हमने डबल में रखा है। अब यहाँ पर इसकी फोल्ड साइड है, तो अभी हम इसको फोर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से उठाकर हमें इसको पूरा फोल्ड कर लेना है। तो हमने इसको फोर फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये फोर लेयर्स है और यहाँ पर इसकी फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो ट्वेंटी वन इंच की है और इसकी जो लेंथ है वो फोर्टी नाइन इंच की है, ढाई मीटर फैब्रिक की। अभी यहाँ पर ऊपर फोल्डेड वाली साइड है और नीचे ओपन साइड है, तो यहाँ पे फोल्डेड वाली साइड से ही हम मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर स्लीव्स के लिए हमारा कपड़ा निकल आएगा। यहाँ से शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अब यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। उसके बाद शोल्डर से कमर की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच और हिप की लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेंटी इंच। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ नाइन पॉइंट फाइव इंच। अभी जहाँ पर हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हिप का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। इन तीनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। उसके बाद हम इसको क्रॉस में एक्सटेंड कर देंगे नीचे बॉटम तक। तो इस तरह से राउंड शेप देते हुए हम इसको एक्सटेंड करेंगे तो घेर अच्छा आता है। यहाँ पे थ्री इंच पे मार्क करके राउंड शेप दे देंगे बॉटम में, इससे साइड से कोने नहीं निकलेंगे। अभी आर्मोल ड्रा कर लेना है, तो इस लाइन का हाफ लेना है और यहाँ से बैक का आर्मोल ड्रा करना है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रा कर लेना है। अभी नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ फाइव इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ फोर इंच। उसके बाद हम राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी। तो मार्किंग हो गई है। अभी cutting करेंगे। सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। तो इस तरह से हमने cutting कर ली है। ये जो बचा हुआ फैब्रिक है इसमें से स्लीव्स की cutting करेंगे। यहाँ पर फोल्ड आया है तो यहाँ पर इसको कट करके सेपरेट कर लेंगे।
अभी इसको हमें ओपन करना है और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखना है और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड कर लेना है अच्छे से और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की cutting कर लेनी है। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की cutting कर ली है। अभी स्लीव्स की cutting करेंगे तो जो बचा हुआ फैब्रिक था उसको लिया है हमने, फोल्ड साइड अपनी तरफ कर ली है। ये देखिए यहाँ पर ये फोर लेयर्स है। अभी यहाँ पर स्लीव्स की ब्रॉडनेस लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ नाइन पॉइंट फाइव इंच। उसके बाद हम स्लीव्स की लेंथ लेंगे तो स्लीव्स की लेंथ मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अभी यहाँ से नीचे की तरफ हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और स्लीव्स का इस तरह से शेप ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद हमें इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देना है और स्लीव्स की cutting कर लेनी है। अभी हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। तो यहाँ पे दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। तो हमने उल्टी साइड अंदर की तरफ रख ली है। इसके बाद हमें हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी cutting कर लेनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की cutting कर ली है। अभी stitching करेंगे तो ये हमने फ्रंट का पार्ट लिया है। सबसे पहले फ्रंट नेक पे सेंटर पे हम एक मार्क कर लेंगे और ये लाइन हमने नाइन इंच तक की ड्रॉ की है। अभी ये हमने लेस ली है तो लेस को हम इस तरह से स्टिच करेंगे। नीचे से इसको टर्न करना है वी शेप बनाते हुए और इस तरह से इसे स्टिच करना है। तो हमने लेस को यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अभी हम नेक बनाएंगे तो इसके लिए इसको फोल्ड करके रखेंगे। और अभी हमने फैब्रिक का पीस लिया है, इसको फोल्ड करना है और इसको हम इसके अंदर रख लेंगे। फोल्ड साइड के ऊपर फोल्ड साइड ही रखनी है और नेक के शेप में इसकी cutting कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पर डेढ़ इंच तक का मार्जिन रखना है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप कट कर ली है नेक के लिए। तो अभी फ्रंट पार्ट को ओपन करके रखेंगे, सीधी साइड ही रख लेंगे। उसके बाद इस स्ट्रिप को हमें उल्टा रखना है इसके ऊपर और स्टिच करना है। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे।
और स्ट्रिप को अंदर की तरफ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट नेक रेडी कर लिया है। अभी बैक नेक बनाएंगे तो बैक नेक के लिए भी हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है। इसे इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। उसके बाद इस स्ट्रिप को भी अंदर की तरफ पलट के टॉप स्टिच लगाएंगे और बैक नेक बनाएंगे। तो हमने बैक नेक बना लिया है। अभी फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे। अभी स्लीव्स के बॉटम को सबसे पहले डबल फोल्ड कर लेंगे हल्का सा और इसके ऊपर ये लेस हम स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरह से लेस को हमने अटैच कर लिया है दोनों स्लीव्स में। अभी शोल्डर्स को अटैच करने के बाद स्लीव्स को भी अटैच कर लेंगे। तो स्लीव्स को शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और स्टिच कर लेना है। इसी तरह से दूसरा स्लीव्स भी स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद हम इसको उल्टा करेंगे। तो उल्टा करने के बाद हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है साइड से। और अभी क्या करना है, यहाँ पर हम हल्का सा स्लिट रखेंगे। तो नीचे से टेन या ट्वेल्व इंच पे हम मार्क करेंगे। तो यहाँ पर मैं ट्वेल्व इंच पे मार्क कर रही हूँ, तो ट्वेल्व इंच तक फिटिंग कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पर हल्का सा स्लिट रखेंगे दोनों साइड में। तो आप इसको पूरा भी बंद कर सकते हैं या फिर स्लिट भी रख सकते हैं। और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।